बाहुबली की नोरा ने डिलबर पर इस मस्त अंदाज में किया बैली डान्स जॉन अब्राहम। बॉलीवुड के पॉवरफुल एक्टर जॉन अब्राहम इस बार 15 अगस्त के मौके पर देशबक्ती वाली फिल्म सतिम्वे जयते लाने वाले हैं। इस फिल्म में वह देश के ब्रश्ट नितावर लोगों को सबक सिखाते हुए नजर आएंगे। सतिमेव जयतेक का पहला टाइटल ट्रेक सॉंग दिल्बग रिलीज हो चुका है। यह गाना पुरानी फिल्म दिल्बग का रीमेक है जिसमें सुश्मिता सेन और संजय कपूर होते हैं। इस रीमेक गाने में स्पेशल नंबर के लिए मशहूर डांसर नोरा फतेही अपने बेली डांस के जरिये जॉन अबराहम को रिजहते हुए नजर आ रही है। रीमेक सॉंग को बॉलिवुद सिंगर निहा ककड और तनिश्ट बागची ने गाया है। लोगों को यह गाना काफी पसंद आ रहा है। रोकुंगा भी और ठोकुंगा भी उध्धरन, सुश्मिता सेंग के दिलब रीमेक में जॉन अबराहम संधिरक्ती नजर आएंगी नोरा फतेही सत्यमेव जयते में जॉन और मनूज के अलावा आईशा शर्मा और अमृता खनवलकर भी हैं। प्रेलर रिलीज के दौरान जॉन अबराहम ने कहा, सत्यमेव जयते पूरी तरह से कॉमर्शियल फिल्म है। जबकि मनूज वाजपाई फिल्म के बारे में कहते हैं, हर शुक्रवा को इंडस्ट्री में लोग बदल जाते हैं लेकिन जॉन हमेशा ही एक से रहते हैं। सत्यमेव जयते को मिलाप जावेरी ने डाइरेक्ट किया है। इन दिनों जॉन अब्राहम की अपक्मिंग फिल्म सत्यमेव जयते काफी चर्चा में हैं। साथ ही लंबे समय से फिल्म के दिलबग गाने का भ़ दर्शकों को बेसबरी से इंतजार था। वह अब खत्म हो गया है। जी हाँ, सत्यमेव जयते का दिलबग गाना रिलीज हो गया है। पता हो कि दिलबग गाना साल 1999 में आई फिल्म सिर्फ तुम का है। इस गाने को सुश्मिता सेन और संजय कपूर पर फिल्म आया गया था। अब इस गाने का एकदम नया वर्जन आ गया है, जिसमें फिल्म बाहु बलीग में। अपने डान्स से अलग पहचान बनाने वाली बैली डान्सर नोरा फतेही नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि दिल्बग काने का रीमेक फिल्म सतिमेव जयतेक में एक आइटम नमबर है। इस गाने को एकदम नय अंदाज में यानी अरेबिक थीन पर फिल्म आया गया है। गाने में नोरा फतेही का डान्स दर्शकों के दिलों को जीत लेगा। गाने में नोरा के साथ जो न अबराहम भी नजर आ रहे हैं। पता हो कि नोरा फतेही अपने बैली डान्स के लिए दुनिया भर में मशहुर हैं। उनके बैली डान्स के लाखों दिवाने हैं। इसलिए दिल्बग गाने के रीमेक को और बहतर बनाने के लिए उन्होंने काफी मनहिनत भी की. बात करें गाने की अन्य चीजों की तो इस गाने को पंजाबी और हिंदी सिंगर ने हा कक करने गाया. है, जबकि दिल्बग के ओरिजिनल वर्जन को अलकाय आगनेक और विनोध राठोर ने गाया था. आपको बता दे की नोरा फतेही जॉन अबराहम की फिल्म में दूसरी बार आइटम नंबर कर रही हैं. इससे पहले वह जॉन की फिल्म रॉप की हेंडिसम में तेरी तो याद साते गाने में नजर आई थी. इसके अलावा वह पंजाबी सिंगहौदिक संदू की ना गोरिये. गाने से भी दर्शकों का दिल जीत चुकी हैं. उनका फिल्म बाहु बली में भी मनुहरी गाने में आइटम नंबर था.